टाना भगत समाज के मुखिया की पत्नी को रिम्स में जगह मिली फर्श पर। माँ पापा का दुखड़ा उजागर होने के बाद बेटे से रहा नहीं गया। दौड़ा दौड़ा घर पहुँचा और माँ से लिपट कर बस इतना ही कहा कि मेरे रहते अब तुझे कष्ट नहीं होगा। शुक्रवार की शाम पाँच बजे उसे रिम्स के मेडिसिन वार्ड में भर्ती कराया गया है। डॉक्टर बी कुमार की देखरेख में इलाज शुरू हुआ है। हैरत की बात यह है कि सानो भगताइन को बेड के बजाय फर्श मिला। इस ठंड में फर्श में लेटने के बजाय वो बैठकर रात गुजार रही है। एक बार फिर रहनुमा बनकर सामने आए झारखंड के गुलाम मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा अंसारी ने डॉक्टर अजीत चौधरी से बात कर टाना भगत परिवार से जुड़ी सानो भगताइन को हर बेहतर चिकित्सा उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। वहीं बेटा इतवा टाना भगत का हौसला अफजाई करते हुए कहा कि सब बढ़िया होगा। मरीज सानो भगताइन के पति खेड़िया टाना भगत टाना भगत विकास परिषद के रांची जिला अध्यक्ष है। दुर्भाग्य से वो भी बीमार है, उन्हें लकवा मार गया है। बेटे को उम्मीद है कि उसके माँ बाप की जिंदगी बचाने के लिए सामने कोई ना कोई जरूर आएगा। गुरुवार की रात kohramlive डॉट कॉम में शीर्षक झारखंड का गुलाम मुस्तफ़ा से चली खबर के बाद का ही ये असर है। वहीं दूसरी ओर बताया गया कि जैसे ही रिम्स में सोशल मीडिया बीमार टाना भगत से उनका दुखड़ा जाकर निकला तो इतवा टाना भगत को वार्ड में ही एक केबिन में बुलाया गया। उससे पूछा गया कि इन लोगों से तुम्हारा कैसे परिचय है, क्या-क्या बोले, खुलकर बताओ। इतवा ने कहा, सर मैंने कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ इतना बताया कि अपनी मां को आज शाम पाँच बजे यहाँ भर्ती कराया हूँ, इलाज चल रहा है, अब तक छह हजार रुपए खर्च हो चुके हैं।
आज पाँच बजे एडमिट किए हैं। खर्चा वर्चा तो इसमें इसी में भी लग रहा है, रिम्स में भी लग रहा है। रिम्स में करीबन छः हज़ार रुपया खर्चा हो गया। खेती बाड़ी वाला पैसा ही कमा के जितना काम किए थे उतना मतलब रखे थे, उसका पैसा खर्चा हो रहा है माँ बाप के ऊपर में। भर्ती कर दिया है तो बेड इसमें ऊपर आए तो बेडे नहीं मिला हम लोग को।